Hello friends, welcome to my channel Eduphile. आज की इस वीडियो में हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक zeeman effect के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ हम लोग इसके एप्लीकेशंस के बारे में भी जानेंगे। तो zeeman effect क्या होता है? देखिए, zeeman effect ये होता है, जैसे मान लीजिए हम कोई लाइट सोर्स, अब लाइट सोर्स एक्चुअल में क्या होता है? लाइट सोर्स जो होता है वो एटम्स होते हैं। हम जानते हैं एटम्स जो होते हैं वो एक तरीके से लाइट सोर्स होते हैं। कैसे? देखिए, एटम जब एक्साइटेड स्टेट में होता है और मान लेते हैं ये ग्राउंड स्टेट है और ये एक्साइटेड स्टेट है, इस तरीके से हम मान ले रहे हैं। तो जब एक्साइटेड स्टेट में जाता है तो वो क्या होता है, अनस्टेबल होता है, फिर वो लोअर स्टेट में वापस आ जाता है। इस तरीके से लाइट सोर्स, हम जानते हैं कि एटम्स क्या होते हैं, लाइट सोर्स होते हैं। तो यानी कि व्हेन ए लाइट सोर्स, मतलब कि atom giving line spectrum, line spectrum को दे रहा है, उसको हम प्लेस कर रहे हैं एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में। मान लेते हैं कि हमारे पास कोई एटम है जो कि लाइन स्पेक्ट्रम को दे रहा है। अब एटम लाइन स्पेक्ट्रम को कैसे देगा? जब वो एक्साइटेड स्टेट से ग्राउंड स्टेट में आएगा, आपको पता होना चाहिए। तो जब हम एटम को एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखेंगे और जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो वीक फील्ड होगा, बहुत ही वीक फील्ड, तो क्या होगा, जो स्पेक्ट्रल लाइन हमें यहाँ पे देखिए एक सिंगल स्पेक्ट्रल लाइन मिली है। जब एटम एक्साइटेड से ग्राउंड स्टेट में आया है तो सिंगल स्पेक्ट्रल लाइन मिली है, लेकिन जब हम इसको मैग्नेटिक फील्ड में रखेंगे तो ये स्पेक्ट्रल लाइन जो हमें मिली है एक्साइटेड से ग्राउंड में आने में, वो स्प्लिट हो जाएगी नंबर ऑफ कंपोनेंट्स में, नंबर ऑफ कंपोनेंट्स में स्प्लिट हो जाएगी। देखिए, जब एटम हाइयर एनर्जी लेवल से लोअर एनर्जी लेवल में मतलब आता है तो क्या होता है, हमें लाइट मिलती है, स्पेक्ट्रल लाइन मिलती है। जब मैग्नेटिक फील्ड हम नहीं देते, लेकिन अगर मान लीजिए इसी एटम को हमने मैग्नेटिक फील्ड में रख दिया, तब जो उससे स्पेक्ट्रा मिलेगा वो स्पेक्ट्रल लाइन क्या हो जाएगी, स्प्लिट हो जाएगी। यही होता है zeeman effect. ये है इसका एक्चुअल मीनिंग zeeman effect का। जब हम फील्ड नहीं देंगे तो भैया जैसे एक्साइटेड में था, एक्साइटेड में एटम मतलब एटम के इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड स्टेट में गए, फिर वो ग्राउंड स्टेट में आ गए, तो क्या हो गया, वो लाइट को एमिट करके आए हैं, लाइट को एमिट करके। अब इसको तो हम लोग जानते हैं, बेसिक चीज है। तो ये हमने मैग्नेटिक फील्ड नहीं दी है, B is equal to zero, लेकिन जब हम मैग्नेटिक फील्ड जीरो के इक्वल नहीं है, मतलब मैग्नेटिक फील्ड दे रहे हैं, जब हम इस एटम को मैग्नेटिक फील्ड में रख रहे हैं तो उसका जो स्पेक्ट्रा अब निकलेगा वो स्प्लिट हो जाएगा कंपोनेंट्स में, नंबर ऑफ कंपोनेंट्स में। तो अगर मान लीजिए यहाँ पे तीन कंपोनेंट में स्प्लिट हो रहा है या चार पांच छह कई कंपोनेंट में स्प्लिट हो सकता है, तो इसको, इसको हम कहते हैं zeeman effect. क्या कहते हैं, zeeman effect. The effect of magnetic field on the spectral line is known as zeeman effect. तो ये है zeeman effect का असली मतलब। अब देखिए zeeman effect क्या है, हमने जाना कि जब हम एटम को मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो जो उसका स्पेक्ट्रल लाइन होता है वो कई कंपोनेंट में स्प्लिट होता है। ठीक है, आप इसके एप्लीकेशन देखिए। एप्लीकेशन ये है कि इसका एप्लीकेशन हम लोग कह सकते हैं मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ को नापने के लिए सन के और दूसरे स्टार्स के, यानी कि इसका एप्लीकेशन जो है एस्ट्रोफिजिक्स में है। किसमें है? एस्ट्रोफिजिक्स में। अब देखिए कैसे, सन के आसपास भी कुछ ना कुछ मैग्नेटिक फील्ड होगा, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड होगा, और सन में कुछ एटम्स होंगे जो लाइट को एमिट कर रहे होंगे, भाई होते ही हमें पता है जनरली स्टार्स में भी होते हैं। तो उससे हम क्या कर सकते हैं, उनके लाइन के स्प्लिटिंग को स्टडी करके हम लोग उसके मैग्नेटिक फील्ड को कैलकुलेट कर सकते हैं zeeman effect के हेल्प से। तो इसका एप्लीकेशन आप देख सकते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है एस्ट्रोफिजिक्स में। और मैं एक इंटरेस्टिंग एप्लीकेशन इसका आपको बताना चाहूंगा, जैसे कि बर्ड्स जो होती हैं, हमारी जो चिड़ियाएं होती हैं, चिड़िया लोग होती हैं वो अपनी डायरेक्शन को फाइंड करती हैं, मतलब मैग्नेटिक फील्ड से डायरेक्शन को फाइंड करती हैं। तो वो मैग्नेटिक फील्ड से डायरेक्शन को फाइंड करती हैं तो उसमें भी इनडायरेक्टली zeeman effect का यूज होता है, इनडायरेक्टली उसमें भी zeeman effect का यूज होता है। और इसके बहुत सारे एप्लीकेशन है, nuclear magnetic resonance spectroscopy, electron spin resonance spectroscopy, बहुत सारे एप्लीकेशन है। हम लोग डिटेल में इसको फिर जानेंगे। तो यहाँ पे हमने zeeman effect की डेफिनेशन को समझ लिया है, अब इसके कॉन्सेप्ट को और समझते हैं। तो देखिए zeeman effect में हमने समझा कि हमें कई सारे कंपोनेंट में मिलेगा। जैसे कि मान लीजिए हम एटम एक्साइटेड से ग्राउंड स्टेट में आया तो लाइन हमें ऐसा स्पेक्ट्रल लाइन मिली, लेकिन अगर इसी एटम को हम मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो हमें कई सारे कंपोनेंट मिलते हैं। तो अब देखिए आप यहाँ पे, अब देखिए जैसे एटम में अगर स्पिन जो होता है, नेट स्पिन जो होता है वो जीरो है, नेट स्पिन जो है वो जीरो किसका, उसके ऑप्टिकली एक्टिव इलेक्ट्रॉन का। अगर नेट स्पिन जो है वो जीरो है तो उसमें, उसमें हमें मिलेगा normal zeeman effect. दो तरह के zeeman effect होते हैं, एक नॉर्मल एक anomalous zeeman effect. तो नॉर्मल में क्या होता है अभी मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, डोंट कंफ्यूज, कंफ्यूज मत होइए, don't be confuse. S is equal to zero, देखिए S is equal to zero जब होगा, नेट स्पिन जीरो होगा, तो हमें कितनी कंपोनेंट मिलेंगी, तीन। मतलब एक स्पेक्ट्रल लाइन मिलनी चाहिए एटम से एक्साइटेड से ग्राउंड में आने में, लेकिन अब मैग्नेटिक फील्ड में होता है zeeman effect, हमें मालूम है, तो अब तीन कंपोनेंट मिलेगी। तो जब तीन कंपोनेंट आपको मिलती है तो हम उसको कहते हैं normal zeeman effect, और तीन से ज्यादा मिलती है तो हम उसको कहते हैं anomalous zeeman effect. ठीक है, अब देखिए यहाँ पे normal zeeman effect में स्पिन जो होता है वो जीरो होता है। इसको हम लोग एक्सप्लेन कर सकते हैं क्लासिकल मैकेनिक्स से और क्वांटम मैकेनिक्स से, दोनों से एक्सप्लेन कर सकते हैं। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि स्पिन, भाई स्पिन का कॉन्सेप्ट है ही नहीं, तो इसीलिए हम क्लासिकल मैकेनिक्स से भी इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको कितने कंपोनेंट मिलते हैं, तीन कंपोनेंट। अब एनोमलस में क्या होता है कि जब स्पिन जीरो नहीं होता है, कुछ ना कुछ स्पिन होता है, मान लेते हैं स्पिन वन है, स्पिन टू है। अब ये आप सोच रहे होंगे स्पिन तो सर हाफ होता है, ये कैसे? तो यहाँ पे हम क्या रहे हैं, सिस्टम का स्पिन ले रहे हैं पूरे। जैसे S is equal to one by two plus one by two, जैसे मान लीजिए दो इलेक्ट्रॉन का सिस्टम है, वन बाई टू है, वन बाई टू है, वन बाई टू तो स्पिन होता है, लेकिन हम यहाँ पे इसका क्या कर रहे हैं, कपल कर रहे हैं, तो one by two one by two क्या होगा, वन, मतलब नेट स्पिन ले रहे हैं, टोटल स्पिन ले रहे हैं। तो अगर मान लेते हैं टोटल स्पिन वन है या टू है, कुछ भी है, तो उस केस में हमें anomalous zeeman effect मिलेगा। यहाँ पे जीरो कैसे हुआ ये भी आपको समझ में आया होगा। तो उस केस में हमें anomalous zeeman effect मिलेगा। अब ये केवल हम क्वांटम मैकेनिक्स से ही एक्सप्लेन कर सकते हैं। इसमें स्पेक्ट्रल लाइन तीन से ज्यादा कंपोनेंट हमें मिलेंगे, वो चार पांच छह कुछ भी मिले उससे हमें नहीं मतलब है, तीन से ज्यादा हमें मिलेंगे। अब भैया यहाँ पे क्या है, इसको anomalous zeeman effect क्यों कहा गया, anomalous zeeman effect क्यों कहा गया? तो देखिए anomalous zeeman effect इसलिए कहा गया क्योंकि जीमन उस टाइम पे एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे इसको कि ये तीन से ज्यादा कंपोनेंट कैसे मिल रहे हैं, उसको जीमन नहीं एक्सप्लेन कर पाए थे। अब जीमन क्यों नहीं एक्सप्लेन कर पाए थे? इसलिए नहीं एक्सप्लेन कर पाए थे क्योंकि उस टाइम पे इलेक्ट्रॉन के स्पिन का कॉन्सेप्ट ही नहीं डेवलप हुआ था, इलेक्ट्रॉन के स्पिन का कॉन्सेप्ट नहीं डेवलप हुआ था। 1896 में zeeman effect आया था, उस टाइम पे इलेक्ट्रॉन के स्पिन का कॉन्सेप्ट नहीं डेवलप हुआ था, इसीलिए anomalous zeeman effect को जीमन नहीं एक्सप्लेन कर पाए थे। इसको हमें बताया था थॉमस प्रेस्टन ने, थॉमस प्रेस्टन ने बताया था कि इस तरीके से ये स्प्लिटिंग होता है।
इसको हम क्वांटम मैकेनिक्स से एक्सप्लेन कर सकते हैं। कुल मिला के यहाँ पे आपको स्पिन को ध्यान में रखना है। तो अगर नेट स्पिन या टोटल स्पिन जीरो होता है तो हमें normal zeeman effect मिलेगा। अगर नेट स्पिन जो है वो जीरो के इक्वल नहीं है तो हमें anomalous zeeman effect मिलेगा। इसमें तीन कंपोनेंट, इसमें तीन से ज्यादा कंपोनेंट, क्लासिकल और क्वांटम दोनों से इसमें क्वांटम से ही एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो ये आपको क्लियर होगा। अब इसको समझते हैं कि भैया इसमें तीन कंपोनेंट ही क्यों मिलते हैं या, या इससे ज्यादा कंपोनेंट क्यों मिलते हैं। इसको समझना ज्यादा जरूरी है कि आखिर तीन ही कंपोनेंट क्यों मिलते हैं, तो इसको समझेंगे हम। और उससे पहले हम समझेंगे कि आखिर में ये स्प्लिट क्यों हो जाता है जब हम एटम को मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं। तो भाई एटम को जो हम मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं, एटम क्या करता है, लाइट को एमिट करता है, आपको पता है। एटम क्या करता है, जब हायर एनर्जी लेवल में एटम का इलेक्ट्रॉन हायर एनर्जी से लोअर एनर्जी में आता है तो वो लाइट को एमिट करता है, ठीक है। तो यहाँ पे लाइट को जब एमिट करता है तो मैग्नेटिक फील्ड में अगर हम इसको रख देते हैं, इसी एटम को अगर मैग्नेटिक फील्ड में रख देते हैं तो ये लाइट को एमिट करता है तो वो तीन पार्ट में क्यों एमिट करता है, ऐसा ऐसा तीन पार्ट में क्यों एमिट करता है, ये हम समझेंगे कि मैग्नेटिक फील्ड से ऐसा क्या हो जाता है। तो इसको आप यहाँ पे समझिए। देखिए ये हमारा एटम है, ये एटम है मतलब एक इसमें इसमें एक इलेक्ट्रॉन है, इस तरीके से एक इलेक्ट्रॉन है। अब आपको समझना होगा यहाँ पे, देखिए वेक्टर एटम मॉडल आप समझ चुके हैं, larmor precession आप यहाँ पे समझ चुके हैं, हर सारी चीजें आप इस चैनल पे समझ चुके हैं। तो इलेक्ट्रॉन ऐसे गोल गोल घूम रहा है, तो इसको आप समझिए। देखिए जैसे मान लीजिए ये है, तो इसका ऐसे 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 घूम रहा है, ऐसे ऐसे घूम रहा है, तो इसके ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम की डायरेक्शन किस तरफ होगी, ऊपर की तरफ होगी। ये ऐसे ऐसे घूम रहा है तो डायरेक्शन ऊपर की तरफ यूँ होगी। लेकिन अगर हम इसको मैग्नेटिक फील्ड में रख देंगे इसी एटम को, क्योंकि अब हम जानते हैं कि एटम भी होता है एक टाइनी मैग्नेट की तरह बिहेव करता है, क्योंकि इसमें चार्ज होता है और चार्ज होता है तो करंट होता है, करंट होता है तो मैग्नेटिक फील्ड होता है। तो atom behave like a tiny magnet, atom tiny magnet की तरह बिहेव करता है, तो उसका कुछ ना कुछ मैग्नेटिक मोमेंट भी होगा एटम का, उसको हम म्यूएल मान लेते हैं। ये हमारा जो एटम है ऐसे ऐसे घूम रहा था, ऐसे ऐसे घूम रहा था, तो इसकी ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम की डायरेक्शन ऊपर की तरफ होगी। अब यहाँ पे देखिए, और इसका कुछ ना कुछ मैग्नेटिक मोमेंट होगा, उसकी डायरेक्शन नीचे की तरफ होगी म्यूएल, जो कि इसके परपेंडिकुलर होगी, ठीक है। अब आप यहाँ पे समझिए, हम यहाँ पे जब इसको मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो इसके ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम की डायरेक्शन ऊपर की तरफ थी ऐसे, लेकिन अब ऐसे तिरछी हो जाएगी, अब तिरछी हो जाएगी, अब ये ऐसे ऐसे घूमेगा, क्योंकि यहाँ पे दोनों का इंटरेक्शन होगा, यहाँ पे दोनों का क्या होगा, इंटरेक्शन होगा। मैग्नेटिक फील्ड के आने से इस मैग्नेटिक मोमेंट और मैग्नेटिक फील्ड का इंटरेक्शन होगा और हमारा जो ऑर्बिट होगा वो ऐसा ऐसा घूम रहा था, अब प्रिसिस कर जाएगा, थोड़ा ऐसा ऐसा घूमेगा। इसी वजह से लाइट जो होता है वो स्प्लिट होता है, इससे निकलने वाला स्पेक्ट्रल लाइन स्प्लिट होता है। ये है एक्चुअल रीजन zeeman effect का। अच्छा, जो ये प्रिसीशन होता है इसको हम क्या कहते हैं, ये प्रिसीशन जो होता है इसको हम लोग कहते हैं larmor precession, इसको हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो अब देखिए इससे आप क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड के इंटरेक्शन से और मैग्नेटिक मोमेंट के इंटरेक्शन से आप इसका पोटेंशियल एनर्जी लिख सकते हैं। तो what will be the potential energy, potential energy is equal to mu L dot B, ये होगा इसका पोटेंशियल एनर्जी इस केस में जब हम एटम को मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो।
अब देखिए यहाँ पे इसका आप चेंज इन एनर्जी लिख सकते हैं, क्योंकि क्योंकि हम इसको मैग्नेटिक फील्ड में रख दिया है तो इसका एनर्जी में कुछ चेंजेस आएगा। तो इसको हम लिख सकते हैं G L M L mu B into B. अब ये सब कैसे आया इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में ड्राइव करेंगे, क्योंकि zeeman effect जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही बड़ा टॉपिक है। इसके काफी सारे क्वेश्चंस हम लोग यहाँ पे सॉल्व करेंगे, तो इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में ड्राइव करेंगे। यहाँ पे हम इसका कॉन्सेप्ट समझ रहे हैं। तो ये इसका चेंज इन एनर्जी आया जब मैग्नेटिक फील्ड के आने से, ये इसका पोटेंशियल एनर्जी आया, इस, इसको आप याद रखिएगा। यहाँ पे मैं zeeman effect का कंडीशन और लिख देता हूँ कि स्पिन जो होना चाहिए जीरो, जीरो होना चाहिए नॉर्मल का। ये मैं नॉर्मल zeeman effect का लिख रहा हूँ, नॉर्मल zeeman effect का। नॉर्मल zeeman effect में क्या होता है, स्पिन जीरो होता है, पोटेंशियल एनर्जी इस तरीके से म्यू एल बी होता है और चेंज इन एनर्जी ये होता है। तो ये कंडीशन है। और यहाँ पे स्पिन जीरो होता है तो total angular momentum J is equal to क्या होता है, एल प्लस एस होता है। हमें मालूम है ये ऑर्बिटल है और स्पिन यानी इलेक्ट्रॉन का स्पिन, तो यहाँ पे ये जीरो हो जाएगा तो J is equal to L. तो ये कंडीशन है नॉर्मल zeeman effect की। ये चार कंडीशन आप याद रखिएगा, क्लियर है। तो ये है नॉर्मल zeeman effect की कंडीशन। तो आपको पता चल गया कि लाइट क्यों एक्सप्लिट होता है, क्योंकि हमारा ऑर्बिट जो होता है प्रिसिस कर जाता है, इनके बीच में इंटरेक्शन होता है, इसी वजह से यहाँ पे चेंज इन एनर्जी भी आपके सामने लिखा हुआ है। व्हाट इज जीएल? अब यहाँ पे जीएल जो है वो जी फैक्टर है। यहाँ पे जीएल की वैल्यू जो होती है वो वन होती है प्योर ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम के लिए। जब स्पिन जीरो होता है तो जीएल की वैल्यू क्या होती है, वन होती है। तो यहाँ पे ML magnetic quantum number, mu B आपको पता है, बी आपको पता है। तो ये सारी चीजें हैं नॉर्मल zeeman effect की। अभी इसको हम और समझेंगे नॉर्मल zeeman effect को, ये टॉपिक अभी खत्म नहीं हुआ है, इसको अभी हम और समझेंगे। तो देखिए यहाँ पे नॉर्मल zeeman effect को देखते हैं। अब देखिए नॉर्मल zeeman effect में अब हम एक क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ट्रांजिशन देखेंगे ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो कि भाई ट्रिपलेट ही क्यों मिलता है नॉर्मल zeeman effect में। यहाँ पे नॉर्मल zeeman effect में जब मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो ट्रिपलेट ही क्यों मिलता है, इसको हम लोग देखेंगे एक क्वेश्चन के हेल्प से। तो यहाँ पे देखिए ये आपके सामने क्वेश्चन दिया हुआ है कि वन वन डी टू से वन पी वन पे आपको ट्रांजिशन दिखाना है। तो मैं आपको क्लियरली समझाता हूँ। देखिए वन डी टू और वन पी वन ऐसा कुछ दिया हुआ है। तो देखिए यहाँ पे वन डी टू का मतलब क्या होता है, तो ये जो है स्पेक्ट्रल टर्म होते हैं, ये सब हमारे स्पेक्ट्रल टर्म, टर्म है। अगर आपने previous videos L S coupling, J J coupling ये सब देखी होगी डिटेल में तो आपको पता होगा, ये सब बहुत टफ नहीं है। तो यहाँ पे देखिए इसको हम लोग लिखते हैं two S plus one L J के रूप में, two S plus one L J के रूप में। तो ये वन लिखा हुआ है, इसका मतलब जो है स्पिन जो होगा वो जीरो ही होगा। तो आपको देखिए क्वेश्चंस अलग-अलग तरीके से आते हैं भैया, ये ट्रांजिशन आप दिखाइए, इसमें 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 ट्रांजिशन दिखाइए, तो आपको पता ही नहीं रहेगा कि ये नॉर्मल का कैसा है और ये एनोमलस का कैसा है, तो आप नहीं पहचान पाओगे ना। तो यहाँ पे आप पहचानिए, यहाँ पे आप डिटेल में देखिए कि कौन सा इसमें से नॉर्मल का होगा, कौन सा एनोमलस का होगा। तो देखिए जब स्पिन जीरो होगा तो वो नॉर्मल zeeman effect होगा। कौन सा होगा, नॉर्मल zeeman effect ये होगा।
अब आप देखिए क्या ये नॉर्मल zeeman effect का क्वेश्चन है, वन डी टू से वन पी वन में जो ट्रांजिशन हो रहा है वो नॉर्मल zeeman effect का क्वेश्चन है, तो बिल्कुल है, क्योंकि यहाँ पे आप टू एस प्लस वन में जीरो रखिए, two into zero plus one यानी वन आ गया, तो वन यहाँ पे हमने लिख दिया। अब एल तो होता है हमारा, डी भी हो सकता है, पी भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, तो यहाँ पे डी मान लेते हैं। और यहाँ पे जे की वैल्यू जो है वो टू है, तो यानी जे की वैल्यू जो है वो किसके इक्वल होती है, एल के इक्वल होती है, ये भी हमें पता है। तो यहाँ पे L is equal to two है और L is equal to one है, देखिए टू है वन है यहाँ पे, ठीक है। अब देखिए वन होता है तो इसको हम लोग कहते हैं सिंगलेट स्टेट। क्या कहते हैं? सिंगलेट स्टेट। ये भी मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, सिंगलेट स्टेट। क्वेश्चन को हम समझने वाले हैं। तो ये आपको पता चल गया कि नॉर्मल zeeman effect का क्वेश्चन हमें कैसे पहचानना है, two S plus one L J. ये आपको कोई बताएगा नहीं, ये मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ नॉर्मल zeeman effect का क्वेश्चन कैसे पहचानना है। इस तरीके से पहचानना है, अगर ऊपर वन है तो आपका नॉर्मल zeeman effect का ही होगा, क्योंकि एस बराबर जीरो उस केस में होगा, ठीक है। ये क्या देखिए मैंने तीन क्वेश्चन लिखे, तो ये नॉर्मल zeeman effect का क्वेश्चन नहीं होगा क्योंकि ऊपर टू है। अब ये आप कैसे पहचान रहे हैं, इससे पहचान रहे हैं। ये नॉर्मल zeeman effect का क्वेश्चन नहीं होगा, ये एनोमलस का होगा, ये भी एनोमलस का, ये नॉर्मल का होगा। तो यहाँ पे हमने क्वेश्चन लिया वन डी टू से वन पी वन में हमें ट्रांजिशन करना है। तो देखते हैं यहाँ पे वन डी टू के लिए एल की वैल्यू क्या है, टू है। यहाँ पे देखिए वन डी टू, यहाँ पे एल की वैल्यू कितनी है, टू है, क्योंकि जे बराबर एल ही होगा इस केस में। एस बराबर जीरो है तो जे बराबर एल प्लस एस होता है, आपको पता है, तो एस बराबर यहाँ पे जीरो होगा, तो एल बराबर टू है वन डी टू के लिए, यहाँ पे एल बराबर कितना है, टू है, और वन पी वन के लिए भी एल is equal to one है, यहाँ पे वन है, ठीक है। आप देखते हैं इसका जो मैग्नेटिक क्वांटम नंबर होगा वो किस तरीके से होगा, तो वो टू एल प्लस वन होता है, हमें मालूम है। तो यहाँ पे टू इंटू आप टू रखेंगे प्लस वन, यानी कितनी वैल्यूज मिलेंगी, फाइव वैल्यूज आपको मिलेंगी। ये इसकी कितनी पॉसिबल वैल्यूज आएंगी, फाइव। तो फाइव पॉसिबल वैल्यूज यानी plus two plus one zero one minus one and minus two, ये मिल गया। और यहाँ पे आप रखेंगे टू एल प्लस वन, तो यहाँ पे आपको मिलेगा two into one plus one, और यहाँ पे आपको मिलेगा थ्री पॉसिबल वैल्यूज। तो इसमें आपका क्या हो जाएगा, माइनस वन जीरो वन। तो ये आपका magnetic quantum number, magnetic quantum number ये आपने लिखा है। तो अब देखिए वन डी टू को हम कैसे लिखेंगे, वन डी टू की हम ऑल पॉसिबल वैल्यूज को ऐसे लिखेंगे, plus two plus one zero minus one minus two, ठीक है। ये हाइयर एनर्जी लेवल है। और फिर हम वन पी टू को लिखेंगे, यहाँ पे वन पी वन को लिखेंगे, सॉरी वन पी वन के लिए हमारी पॉसिबल वैल्यूज क्या है, minus one zero plus one, तो plus one zero minus one, इस तरीके से हम लिखेंगे। अब हमें ट्रांजिशन करना है, क्योंकि हमें मालूम है कि हाइयर से जब लोअर में आता है तभी स्पेक्ट्रल लाइन मिलती है। तो यहाँ पे देखिए सिंगल स्पेक्ट्रल लाइन मिली है जब मैग्नेटिक फील्ड नहीं होगा। तो यहाँ पे हम देखेंगे मैग्नेटिक फील्ड के प्रेजेंस से क्या होगा। मैग्नेटिक फील्ड के प्रेजेंस से क्या होगा, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि भैया ये यहाँ से एरो यहाँ पे क्यों आ रहा है। उसके लिए आपको सिलेक्शन रूल पढ़ना पड़ेगा कि ये आखिर में प्लस टू से प्लस वन पे क्यों आ रहा है, या प्लस वन से जीरो पे क्यों आ रहा है, या जीरो से माइनस वन पे क्यों आ रहा है। तो उसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा सिलेक्शन रूल। तो सिलेक्शन रूल होता है delta M L is equal to zero या फिर प्लस माइनस वन। तो ये हमें देखना होगा, या तो जीरो का चेंज आए या तो प्लस माइनस वन का चेंज आए। ट्रांजिशन में ऊपर से नीचे आ रहा हो तो जीरो का चेंज आए या तो प्लस माइनस वन। तो हम पहले मान रहे हैं कि प्लस वन का चेंज आ रहा है या माइनस वन का चेंज आ रहा है। तो देखिए यहाँ पे टू से वन पे हो रहा है, तो आपको पता है एक का चेंज है, वन से जीरो पे वन का चेंज है, जीरो से माइनस वन पे एक का चेंज है, तो यहाँ पे वन का चेंज हो रहा है। अब यहाँ पे देखिए सेकंड वाले में प्लस वन से प्लस वन, जीरो का चेंज है, यानी ये रूल फॉलो हो रहा है। और यहाँ पे देखिए जीरो से जीरो पे ये रूल फॉलो हो रहा है। डेल्टा मतलब चेंज, तो यहाँ पे माइनस वन से माइनस वन यानी जीरो का चेंज। तो delta M L is equal to zero के लिए ये है हमारा बीच वाला जो है वो delta M L is equal to zero, और ये प्लस वन ये माइनस वन के लिए हो जाएगा। देखिए यहाँ पे जीरो से प्लस वन एक का चेंज, माइनस वन से जीरो वन का चेंज, माइनस टू से माइनस वन वन का चेंज। तो देखिए ये आपको मिला है ट्रिपलेट, क्या मिला है? ट्रिपलेट। यहाँ पे देखिए ट्रिपलेट ट्रिपलेट ट्रिपलेट, तो यही आपको मिलता है normal zeeman effect में। Normal zeeman effect में आपको क्या मिलता है? ट्रिपलेट मिलता है, और ये सिलेक्शन रूल आप याद रखिएगा। तो देखिए delta M L is equal to zero के करस्पॉन्डिंग जो मिलता है, देखिए यहाँ पे तीन लाइनें मिली है, एक दो तीन। तो delta M L is equal to zero के करस्पॉन्डिंग जो लाइन मिलती है उसको हम पाई कंपोनेंट कहते हैं, और जो प्लस वन या माइनस वन के कंपोनेंट में मिलती है उसको हम सिग्मा कंपोनेंट कहते हैं, क्योंकि आपको यहाँ पे तीन कंपोनेंट मिलता है। तो ये बीच वाले को हम कहेंगे पाई कंपोनेंट, ये सिग्मा कंपोनेंट और ये sigma component, sigma sigma and pi, ये कंपोनेंट्स होते हैं normal zeeman effect में। और आपको तीन ही, तीन ही कंपोनेंट मिलते हैं normal zeeman effect में, मतलब स्प्लिटिंग जो होता है वो ट्रिपलेट होता है। तो ये था normal zeeman effect का एक क्वेश्चन और इसका वो। अब देखिए यहाँ पे और सारे क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन को आप करिए। अगर आपको दिक्कत आ रही है तो मुझसे पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम पे Eduphile यूजर नेम है, इसको, इस क्वेश्चन को आप पूछ सकते हैं, या फिर आप प्रीवियस वीडियोस के हेल्प से इस कॉन्सेप्ट को और डिटेल में समझ सकते हैं। तो I hope ये वीडियो आपको थोड़ा बहुत तो क्लियर ही होगा। इस वीडियो में इतना रखते हैं। वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much.